बॉर्निंग चिल्डरन टुड़े विर्विटी सब्जेक इंग्लिश विकास मेरी गोल्ड यूनिट फाय जू मैनर्स में मैंने आपको एक्सेसे करवा दी है हाड़ वर्ड करवा दिया था क्वेशन अंसर अमारे बाकी रहे थे पेज नबर 74 है यह पेज नबर 74 के क्वेशन अब देख लेना ठीक है वाट यू सी एड़ जू तो आप जू में क्या देखते हो आप जू में वाट सी वाट डू यू सी एड़ जू आप डू में आप क्या देखते हो तो वी सी हम क्या देखते है एनिमल्स एड़ जू एनिमल्स होते हैं जू में क्या होते हैं जू में क पाद what does the camel have you need back to the camel has the camel has a hump on its back what does the camel have on its How and on its back the camel has a hump on its back camel के back में क्या होता है हम होता है उच्छा हुचा ऑफ होता है इसको इंडी में क्या बोलते हैं कुबड बोलते हैं उसके पीट पे क्या होता है एक उच्छा सा हम पोता है ओके वाट डर्स दचिंपांजी थींग ठीजिक ही ही एज रवाइस एज यू और मि वो सोखता है कि मैं बहुत बड़ा एनीमल हूं जैसे वह अपने वह सोखता है जैसे आप और मैं वह सोखता तोला है कि मैं बहुत बड़ा एक वाइज क्या हूं वाइज मैं बहुत बड़ा हूं जैसे तुम और मैं यिससे आप और मैं ऑके कि उर्हेस्ट लॉट दॉट दरेंग्विंड डू पैंग्विंड क्या करतीत पैंग्विंड 610 पैंगिंग 7 desarrollo लेक पैमीन ओरन दो लैंग होती है उसके आजू-बाजू क्या कर रहे थी गूम रही थीयों के सãyस्टेंग का मतलब क्या होता है आजू-बाजू चलना वह क्या कर रहे थी देलियों के आजू-बाजू चल रहे थी okay what do the penguin understand so about penguin can understand to doesn't understand what you say penguin क्या समझ सकती कि हम उसको क्या कह रहे हैं वो दूर से हमको समझ सकती है देखके वो हमको समझ सकती है उसके बाद हम और आट ओध कि उसके आब करण परम शच्छी टिर्ट अनिमल दोई हमको अनिम इंदर इनिमल को क्यासे ट्रिट करना चाहिए तो वी ट्रीट देम एंस वेल इस दे यू एफ वी ट्रीट देम एंस वेल वांब आपको पहले में हो गया हमाना जूर मेन फार 1 यह इसका बाकी है तो इसमें आपको किया किया करना है रहे हैं सब्छाइब में हाड़ वर्ट में आपको इसका हिंदी मैंने आपको लिख के बताया है इसके पहले वीडियो में आप चेक कर लेंगें इसमें आपको फ़ले हाड़ वर्ट लिखना है जू मैंनर्स क्यारफुल विजिट एनिमल्स कैमल हम प्राउड मच थिंक अंड़स्टैंड पैंग्व question answer लिखने हैं उसमें heading डालना है let's talk या question answer फिर उसमें लिखना है what do you see at the zoo जू में हम क्या देखते हैं जू में हम क्या देखते हैं animal तो we see animal at the zoo ओके फिर what does the camel have units back on its back camel के back में क्या होता है तो एक कुबड़ होती हुची हम उसको इंग्लिश में हम पोलते हैं और हम बोलते हैं और हिंदी में क्या वर्ट इसको फूबड़ बोलते हैं तो the camel has hump on its back what does the chimpanzee think the chimpanzee think he has wise as you or me वह बहुत बड़ा है जैसे you and me तुम और मैं वह अपने आपको अपनी तरह समस्ता है एक इंसान की तरह समस्ता है जैसे इंसान बहुत बड़ा होता है इसे में भी बहुत वाइस हूं ओके इसके बाद उकडे चल रही थे take lowould लीच के आजू वाजु ओके ओक दू जूब्रOM याज ईससान की भासा समस्ता है असको क्या याज क bombers जीने गारीयो कार याज ये नहीं में 1 टाइम करना है हाडवर्ड आपको टू टाइम करना है ठीक है में आपको फिट से दिखा देती हूँ हाडवर्ड आपको टू टाइम करना है CW में Question answer आपको one time करना है CW में ये question answer आपको page number 74 wordbook में आपको question answer मिल जाएंगे ठीक है मैंने उसमें भी लिखे हुए मैं अभी आपको बताती हूँ और आपको इसमें से भी देखके लिखना है इसमें से देखके लिखना हो तो इसमें से वर्बुक में से देखके लिखना हो तो वर्बुक में से page number 74 में question answer है 6 ये आपको कितनी बार करना है one time करना है अपने CW में उसके बाद आपको क्या करना है CW में ये लिखना है one time write the correct option ABC और in the box ये आपको करना है ये करना है ये मैंने इसके पहले की key video में मैं आपको बता दिये question answer जो मैंने चौपडे में लिखा हुआ है फूल्लस्केप में जो मैंने लिखा हुआ ये है आप इसमें से भी देखके कर सकते हो या तो इसमें से भी देखके कर सकते हो question answer लिखने के बाद आपको write the correct option लिखना है उसके बाद filling the blanks लिखना है और क्या लिखना है rhyming word मैंने इसके पहले के वीडियो में आपको मैंने यह बताया था ठीक है और rhyming word लिखना है आपको hard word लिखना है question answer लिखना है और क्या लिखना है write the correct option write the correct option आपको लिखना है और filling the blanks लिखना है ठीक है यह हमारा चैप्टर जो होता है जो मैनर्स का वो हमको CW में सिफ हमको क्या क्या लिखना है hard words question answer mcq यहनी correct the option and filling the blanks और rhyming words यह हमारा 3W का work है और जिसने workbook में जिसका बाकी वो में यह आपको दिखा रही वीडियो में आप चेक कर लेना right the correct option में ने करवाया है M cambi words करवाया है यह करवाया है Complete the work यह देख ले आप जिसका बाकी वो में तीन तारीच की वीडियो में में यह करवा दंगर है आज के वीडियो में आपको फिर से यह आ मैंने ये करवाया था ठीक है और ये मैंने आपको घर से करने के लिए था ये मैंने थोड़ा करवाया था एक पेज और एक पेज मैंने आपको घर से करने के लिए था ये मैंने करवाया था देख लीजिए जिसका बाकी वो इसमें से देखके कर लेगा और ये मैंने आपको घर से करने के लिए दिया था और ये भी मैंने आपको घर से करने के लिए दिया था कि कलर दे पिच्चर एं फिलिंद ब्लैंक्स आपको जो बन पसंद आपको कलर वह भरना है और आपको क्या करना है फिलिंद ब्लैंक्स फिल करनी है ओके यहान से हमारा Part 1G chapter खतम होता है June minus chapter खतम होता है हमारा CW का वर्ग भी हमने बता दिये मैं आपको और workbook का work भी बता दिया पता चल गया आपको है के आपको CW का work भी इसमें से देखे करना है और workbook का आपका बाकी हो तो आपको इसमें से कर लेना है इसके आगे के वीडियो में मैं आपको इसके आगे का जो चैप्टर है फ़नी बनी ठीके पार्ट टू है यह हमारा ठीके फ़नी बनी चैप्टर है वो मैं आपको लिखके explain करूंगे हमारा पास textbook नहीं है हर वीडियो मैं आपको बताती हूँ कि हमार पास textbook नहीं है तो मैं आपको लिख के बताती हूं ठीक है आपको यह मैं नैस वीडियो में मैं बताऊंगी आज की वीडियो में हम इतना ही करेंगे कि अच्छी तरह से रीडिक करके अच्छी तरह से रा च弜ान है बताऊंगे और cucन और जो वर बुक में दिया हुआ है वो मैं आपको कम्प्लीट करवाऊंगी बट आज की वीडियो में हम इतना ही करेंगी ओकी नएस वीडियो में मिलते हैं चिल्रन हम यूनिट फाई यूनिट फाई का पार्ट टू फणी और बनी ठीक है पड़ आपको यह जरह से लिखना है और साथ साथ में लर्ण करना यह आपको एक्जाम में आएगा सेमिस्टर टू की एक्जाम में आपको आएगा इसको लर्ण भी करते जाना है ओके चिल्डरन एक बार देख लीजिए जिसका बाकी वह कंप्लीट कर लेना ओके कि देख लीजिए यहां से हमारा यूनिट फाई पार्ट वन जूम मैंने चेप्टर फीनिस होता है था यू